यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि parimeykaran को किस तरह से किया जाता है, और वो भी बिल्कुल शुरुआत से और वो भी सबसे आसान तरीका से। यदि आप parimeykaran को बिल्कुल अच्छे से सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक और ध्यान से जरूर देखिएगा। यह वीडियो जैसे ही खत्म होगा ना, आप parimeykaran करना बहुत ही अच्छे से सीख जाएंगे। देखिए, parimeykaran को आपको बहुत ही अच्छे से सिखाने के लिए और शुरुआत से सिखाने के लिए यहाँ पर मैं तीन प्रश्न लिया हूँ। पहला प्रश्न बहुत ही आसान है और यह शुरुआत का प्रश्न है। उसके बाद उससे कठिन प्रश्न है और तीसरा प्रश्न parimeykaran में सबसे कठिन प्रश्न है। तो यदि आप इन तीनों प्रश्न को अच्छे से सीख जाते हैं, समझ जाते हैं, तो फिर आप parimeykaran का कोई भी प्रश्न बहुत ही आसानी से बना देंगे। तो चलिए अब हम एक एक करके इन तीनों प्रश्नों को बनाते हैं और सीखते हैं कि parimeykaran को किस तरह से किया जाता है। तो देखिए, जब भी आपको इस तरह से प्रश्न मिलेगा ना, सिंपल एक अंकों वाला, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो नीचे में संख्या दिया गया रहेगा इसी संख्या से एक बार ऊपर और एक बार नीचे गुणा कर देना है। नीचे में संख्या क्या है, तो देखिए नीचे में है रूट सात, तो रूट सात से हम क्या करेंगे, एक बार ऊपर गुणा कर देंगे और एक बार नीचे गुणा कर देंगे। ठीक, यहाँ पर भी सात है, गलती से तीन लिखा गया। सबसे पहले क्या करना है, तो जो नीचे में संख्या दिया गया है इसी से एक बार ऊपर गुणा करना है और एक बार नीचे गुणा करना है। उसके बाद क्या करना है, तो देखिए अब आपस में गुणा करा दीजिए इस तरह से, ऊपर वाले को ऊपर वाले के साथ और नीचे वाले को नीचे वाले के साथ। तो हम एक में रूट सात से गुणा करेंगे तो यह रूट सात ही आएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर रूट सात है और यहाँ पर भी रूट सात है, तो रूट में और रूट सात में इस तरह से गुणा करेंगे ना, दो गो संख्या जब रूट के अंदर रहेगी और दोनों संख्या एक ही रहेगी तो इस पर से रूट हट जाएगा। तो इस तरह से हो जाएगा, देखिए इस तरह से हो जाएगा रूट के अंदर सात गुणे सात, तो बराबर में यह हो जाएगा, ऊपर में है रूट सात, तो रूट सात ज्यों का त्यों, और नीचे में क्या हो जाएगा, देखिए एक ही संख्या जब दो बार रूट के अंदर गुणा में रहती है तो उस पर से रूट हट जाता है, तो यहाँ से रूट हट जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा केवल सात और यही हो जाएगा इसका राइट आंसर। अब दूसरा प्रश्न समझिए, देखिए कि इस तरह के प्रश्न रहेगा तो इसे हम किस तरह से बनाएंगे। तो देखिए यह प्रश्न भी बहुत ही आसान है, इसमें भी हमें सबसे पहले क्या करना है, जो नीचे वाला संख्या है ना इसी से एक बार ऊपर और नीचे गुणा करना है। लेकिन यहाँ पर देखिए यहाँ पर दो गो संख्या है और बीच में चिन्ह भी है, ठीक, और ऊपर वाला प्रश्न में केवल एक ही संख्या था, उसमें कोई चिन्ह नहीं था। तो इस तरह के यदि रहेगा, दो गो संख्या रहेगा, बीच में कोई चिन्ह रहेगा, तो हम चिन्ह बदल कर ऊपर और नीचे गुणा करेंगे। कहने का मतलब कि देखिए इस बार हम इस तरह से लिखेंगे रूट पाँच और चिन्ह प्लस है ना तो माइनस कर देंगे और रूट टू लिखेंगे।
और फिर इसी संख्या को एक बार नीचे भी लिखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा रूट पाँच माइनस रूट दो। देखिए इसी संख्या को एक बार नीचे और ऊपर लिखने से फायदा क्या होता है, देखिए इसके मान में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, यह सेम टू सेम है, कट जाएगा, यानी कि इसका मान क्या हो जाएगा, एक के बराबर हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर सेम टू सेम संख्या से ऊपर और नीचे गुणा कराया जाता है ताकि इसके मान में कोई भी परिवर्तन न आए। अब हमें क्या करना है, देखिए ऊपर वाले संख्या को ऊपर वाले संख्या से गुणा कराना है और नीचे वाले को नीचे वाले के साथ गुणा कराना है। तो ऊपर में है एक, तो एक में हम किसी भी संख्या से गुणा कराएंगे तो उसका मान में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, यह ज्यों का त्यों हो जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा रूट पाँच माइनस रूट दो ज्यों का त्यों, ठीक। उसके बाद देखिए नीचे में क्या है, तो नीचे में यहाँ पर है एक बार रूट पाँच प्लस रूट दो, उसके बाद यहाँ पर है रूट पाँच माइनस रूट दो। तो यहाँ पर देखिए यह जो दोनों है ना एक सूत्र पर बैठ जाएगा, और सूत्र यह होता है कि यदि कोई भी संख्या a माइनस बी या a plus b into a minus b के रूप में रहता है तो वह हो जाता है a square minus b square. यह फार्मूला आप लोगों को याद भी होगा और जिन लोगों को नहीं याद है वह याद कर लेंगे। तो इस फार्मूले के अनुसार यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा ए का स्क्वायर, ए के जगह पर क्या है, ए के जगह पर है रूट पाँच, तो रूट पाँच का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, बी के जगह पर क्या है, बी के जगह पर है रूट दो, तो रूट दो का स्क्वायर इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद बराबर में क्या हो जाएगा, तो देखिए ऊपर वाला संख्या ज्यों का त्यों, तो रूट पाँच माइनस रूट दो ज्यों का त्यों, नीचे में क्या होगा, तो देखिए रूट पाँच का स्क्वायर करेंगे तो इस पर से रूट हट जाएगा, क्योंकि किसी भी रूट वाली संख्या का पर हम स्क्वायर करते हैं तो उस पर से रूट हट जाता है। तो यहाँ पर हो जाएगा केवल पाँच, और उसी तरह से यह माइनस है तो माइनस, और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा इसी तरह से रूट दो का स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा दो, बराबर में क्या हो जाएगा, तो यह वाला संख्या ज्यों का त्यों रूट पाँच माइनस रूट दो बाटा में क्या हो जाएगा, तो बाटा में पाँच में दो घटाएंगे क्या बचेगा, तीन बचेगा, और यही हो गया इसका राइट आंसर। अब हम समझते हैं कि जब इस तरह से परिमेयकरण का प्रश्न दिया गया रहेगा तो इसे हम किस तरह से बनाएंगे। तो देखिए इस प्रश्न में भी ना वही काम करना है। देखिए परिमेयकरण का कोई भी प्रश्न क्यों ना हो, उसमें सबसे पहला काम यही करना होता है कि जो नीचे वाला संख्या होता है उस संख्या से एक बार ऊपर और एक बार नीचे गुणा करना होता है, और चिन्ह रहता है तो चिन्ह बदल के गुणा करना होता है, और चिन्ह नहीं रहता है तो इसी तरह से गुणा कर देना होता है। बहुत ही आसान है। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस संख्या से एक बार ऊपर और एक बार नीचे गुणा करेंगे, और इसमें माइनस का चिन्ह है ना तो चिन्ह बदल के गुणा करेंगे, यानी कि प्लस चिन्ह के साथ गुणा करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा गुणा में तीन रूट पाँच, माइनस है तो हो जाएगा प्लस, उसके बाद क्या है तो उसके बाद है दो रूट छः, तो दो रूट छः, और यही संख्या सेम टू सेम एक बार नीचे भी हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा तीन रूट पाँच प्लस दो रूट छः, सभी को कोष्ठ में हम कर देते हैं, ठीक। अब देखिए ऊपर वाले संख्या को ऊपर वाले के साथ गुणा कराना है और नीचे वाले को नीचे वाले के साथ गुणा कराना है। तो यहाँ पर देखिए यह जो संख्या है ना दो रूट छः, उसके बाद माइनस रूट पाँच, और यहाँ पर है तीन रूट पाँच प्लस दो रूट छः। तो यह जो ऊपर वाला संख्या है यह किसी भी फार्मूला पर नहीं है, तो इसे हम डायरेक्ट गुणा कराएंगे, इस तरह से कराएंगे। देखिए डायरेक्ट गुणा किस तरह से होता है यह भी सीख लीजिए। देखिए इस वाले संख्या से पहले हम इन दोनों में गुणा कराएंगे, फिर इस वाले संख्या से हम इन दोनों में कराएंगे। कहने का मतलब कि देखिए यह दोनों संख्या रहेगा और एक बार दो रूट छः से इन दोनों में गुणा कराना है और एक बार कराना है माइनस रूट पाँच से इन दोनों में गुणा कराना है। तो यह इस तरह से हो जाएगा। देखिए कैसे, सबसे पहले हम दो रूट छः से इन दोनों में गुणा कराएंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा दो रूट छः गुणा, इन दोनों संख्या में गुणा कराना है, तो एक बार हो जाएगा तीन रूट पाँच, उसके बाद फिर प्लस है ना तो यह प्लस, फिर इससे इसमें गुणा कराना है तो क्या हो जाएगा दो रूट छः, उसके बाद यह क्या है गुणा दो रूट छः। देखिए समझिए किस तरह से गुणा हुआ है। यह जो दो रूट छः है ना, इससे इन दोनों संख्या में हमने गुणा कराया है। तो एक बार दो रूट छः से यह पाँच से गुणा कराया है यहाँ से लेकर यहाँ तक, और एक बार दो रूट छः से इसमें गुणा कराया है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक। उसके बाद देखिए अब माइनस है ना, तब माइनस, अब यह जो रूट पाँच है इससे इन दोनों में गुणा कराना है, तो यहाँ पर हो जाएगा रूट पाँच गुणे तीन रूट पाँच। उसके बाद क्या करना है, रूट पाँच से एक बार इस संख्या में गुणा कराना है। तो यहाँ पर देखिए मैं नीचे में लिख देता हूँ माइनस रूट पाँच गुणे यह वाला संख्या हमें लिखना है दो रूट छः। बाटा में क्या है तो देखिए बाटा में है यह वाला संख्या तीन रूट पाँच माइनस दो रूट छः, उसके बाद कोष्ठ में है करके है तीन रूट पाँच प्लस दो रूट छः। तो यह जो है ना यह ए माइनस बी और ए प्लस बी के रूप में है, तो इस तरह से रहता है तो इस वाले सूत्र पर बैठ जाएगा A plus B into A minus B के रूप में कोई भी संख्या रहता है तो वह हो जाता है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ठीक। तो इस फार्मूला से यह हो जाएगा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। ए की जगह पर क्या है, ए की जगह पर है तीन रूट पाँच, तो इसका स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, बी की जगह पर क्या है तो बी की जगह पर है दो रूट छः, इसका हो जाएगा स्क्वायर। अब हमें इसी को हल कर देना है, तो देखिए क्या आएगा। सबसे पहले हम ऊपर वाले संख्या को गुणा करा देते हैं, तो देखिए इसमें देखिए अंक को अंक के साथ तीन दूनी का छः, रूट पाँच में रूट छः से गुणा कराएँगे तो यह क्या हो जाएगा, पाँच छक्का तीस हो जाएगा, तो रूट हो जाएगा तीस इस तरह से। उसके बाद यह प्लस है तो प्लस दो में दो से कराएँगे तो हो जाएगा चार गुणा रूट छः में रूट छः से गुणा कराएँगे, यह दोनों संख्या समान है, रूट के अंदर है तो इस पर से रूट गायब हो जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा केवल छः, ठीक। उसके बाद यह माइनस है तो माइनस। इसके आगे देखिए रूट पाँच क्या है, कोई भी संख्या नहीं है तो हम एक में और तीन में गुणा कराएँगे तो तीन ही होगा, और रूट पाँच में हम रूट पाँच से गुणा कराएँगे, यह दोनों सेम संख्या है, रूट के अंदर है, तो इस पर से रूट हट जाएगा तो यह हो जाएगा पाँच। उसके बाद यह क्या होगा तो देखिए हम एक में और दो में गुणा कराएँगे तो क्या होगा, यह दो ही होगा, और रूट पाँच में हम रूट छः से गुणा कराएँगे तो यह हो जाएगा पाँच छक्का तीस, तो यहाँ पर हो जाएगा रूट के अंदर तीस। अब हमें क्या करना है, नीचे वाले संख्या को भी हल करना है ना। यहाँ पर देखिए तीन का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा नौ, उसके बाद गुणा रूट पाँच का स्क्वायर करेंगे तो रूट गायब हो जाएगा, यह हो जाएगा केवल पाँच, माइनस है तो माइनस। दो का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा चार गुणा रूट छः का स्क्वायर करेंगे तो रूट गायब हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा केवल छः। अब इसको जरा ध्यान से समझिएगा। बराबर में यहाँ पर देखिए यह वाला क्या है, रूट तीस है और ये रूट तीस यहाँ पर है, इन दोनों को हम एक साथ क्या करेंगे, रखेंगे या फिर एक साथ घटा देंगे डायरेक्ट चाहे तो। तो देखिए यहाँ पर छः रूट तीस है और यहाँ पर माइनस दो रूट तीस है, तो छः में दो घटाएँगे क्या बचेगा, यह बचेगा चार, और रूट तीस रूट तीस जो है यह ज्यों का त्यों हो जाएगा रूट तीस, ठीक। यह दोनों का काम हो गया, इन दोनों को हमने हल कर दिया है एक साथ, यह वाला और यह वाला, समझ में आ रहा है ना। अब देखिए इसको हल कीजिए तो देखिए छः छः के हो जाएगा चौबीस और पाँच तीन हो जाएगा पंद्रह। तो यहाँ पर देखिए चौबीस में हम पंद्रह को घटाएंगे तो क्या बचेगा, तो देखिए यह जो चार है, चार में पाँच तो घटेगा नहीं, तो चार इससे हासिल लेगा तो यह हो जाएगा चौदह, और चौदह में पाँच घटेगा क्या बचेगा, यहाँ पर बचेगा नौ, तो यहाँ पर हो जाएगा क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा नौ। नौ किस में रहेगा, प्लस में रहेगा कि माइनस में, तो नौ जो है यह प्लस में रहेगा। क्यों प्लस में रहेगा, क्योंकि चौबीस बड़ा है, हम बड़े वाले मतलब छोटे वाले को घटा रहे हैं, इसलिए यह नौ जो है प्लस में रहेगा। और नीचे में क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पर यह क्या हो जाएगा, नौ में और पाँच में हम गुणा करेंगे तो नौ पाँचे हो जाएगा पैंतालीस, तो यहाँ पर हो जाएगा पैंतालीस माइनस छः चौके हो जाएगा क्या, यह हो जाएगा चौबीस। अब इसको भी हल कर देना है, ऊपर वाला जेम का त्यों, अब इसमें तो हल करने वाला कुछ है नहीं, तो यह जेम का त्यों हो जाएगा चार रूट तीस, उसके बाद प्लस नौ। नीचे में क्या है तो देखिए पैंतालीस में चौबीस घटाएंगे तो क्या बचेगा, पाँच में चार घटेगा बचेगा एक, उसके बाद दो मल चार मले दो घटेगा तो बचेगा दो, तो यहाँ पर हो जाएगा इक्कीस और यही हो गया इसका राइट आंसर। तो इस तरह के प्रश्न को हम इस तरह से बहुत ही आसानी से बना सकते हैं।